Hello friends, welcome back to the channel. अभी पिछले कुछ दिनों से आप देख रहे हैं कि मैं basic electrical engineering से रिलेटेड वीडियोस अपने चैनल पर अपलोड कर रहा हूं और उसी सीरीज में ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है source transformation, क्योंकि जब आगे हम डीसी नेटवर्क थ्योरी पढ़ेंगे वहां पर हमें हो सकता है कभी किसी कॉम्प्लेक्स सर्किट को सॉल्व करने के लिए इस source transformation का कॉन्सेप्ट का यूज करना पड़े। तो ये source transformation का कॉन्सेप्ट क्या है, तो इसके बारे में हम आज डिटेल में बात करेंगे। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको याद दिला दूं कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। यहाँ पर आप देखेंगे ये अभी आपको कुछ जो लेटेस्ट वीडियोस जो मैंने अपलोड किए हैं basic electrical engineering से रिलेटेड, उनकी एक पूरी सीरीज मिलेगी आपको। अगर आप यहाँ पर प्लेलिस्ट में जाएंगे तो प्लेलिस्ट में आपको सॉल्व्ड एग्जाम्पल्स की प्लेलिस्ट आपको अलग मिलेगी, basic electrical engineering से रिलेटेड जो शॉर्ट्स हैं वो आपको अलग मिलेंगे, objective questions in power system है वो आपको अलग मिलेंगे। तो इस तरीके से कैटेगराइज किया हुआ है। पावर सिस्टम टू से रिलेटेड क्वेश्चन अलग हैं, गेट पीएसयू से रिलेटेड आपके जो सॉल्व्ड क्वेश्चंस हैं वो आपको अलग मिलेंगे, स्मार्ट ग्रिड के कुछ वीडियोस आपको मिलेंगे यहाँ पर, और एक जो एनर्जी एफिशिएंसी एंड कंजर्वेशन से रिलेटेड वीडियो मिलेंगे, और एक कंप्लीट मॉड्यूल मिलेगा आपको E H V A C and H V D C का। तो ये पूरे जो मॉड्यूल है जो पूरा E H V A C and H V D C का, ये आप यहाँ पर आप पूरा देख सकते हैं। तो इन इस इतने सारे तरीके के वीडियोस के लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, और हाँ, सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि अगर आप बेल आइकन को प्रेस नहीं करेंगे तो आपके पास लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन नहीं पहुंचेगा। तो चलिए हम शुरू करते हैं source transformation. ये जो source transformation है ये आगे जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जो कॉम्प्लेक्स नेटवर्क्स हैं उनको सॉल्व करने में यूज आएगा, और इससे करते जैसा कि नाम से पता चल रहा है ना source transformation, तो source transformation का मतलब क्या हुआ कि हम क्या कर सकते हैं, we can convert a current source into voltage source and voltage source into current source. यानी आप चाहो तो करंट सोर्स को वोल्टेज सोर्स में कन्वर्ट कर सकते हो और वोल्टेज सोर्स को करंट सोर्स में। अब इनके लिए क्या कंडीशंस होंगी, उन कंडीशंस के बारे में हम अभी डिस्कशन करेंगे। अब ये और इससे क्या हुआ, जब हम करंट सोर्स को वोल्टेज सोर्स या वोल्टेज सोर्स को करंट सोर्स में चेंज कर रहे हैं तो इससे होगा क्या, जो नेटवर्क है वो सिंप्लीफाई हो जाएगा।
अब इसकी जो डिफरेंट डिफरेंट कंडीशंस हैं उनमें हम बात करते हैं। तो सबसे पहली कंडीशन क्या है कि जब दो वोल्टेज सोर्स V1 and V2 series में कनेक्टेड है, तो अगर मान लीजिए ये दोनों वोल्टेज सोर्स V1 और V2 series में कनेक्टेड है, इन, तो ये जो टोटल वोल्टेज है that will be V1 plus V2, यानी आपने इन दोनों वोल्टेज सोर्स को कंबाइंड करके एक सोर्स बना दिया यहाँ पर। अब तो ये भी क्या हो गया, आपने दो सोर्सेस को एक सोर्स में कन्वर्ट कर दिया। अब अगर यहाँ पर सपोज कीजिए कि ये माइनस प्लस माइनस प्लस है, अगर इनकी पोलरिटी चेंज हो जाती तो यहाँ पर ये जो है V1 plus V2 है वो V1 minus V2 होता, और अगर मैं इसको कहूँ ये जो है ये होगा अल्जेब्रिक सम, या फिर हम कहें डायरेक्शन के साथ ऐड होगा, इनकी पोलरिटी पे डिपेंड करेगा कि V1 और V2 की पोलरिटी कैसी है जब आप ये दोनों सोर्स सीरीज में कनेक्टेड हैं। ऐसे ही दो करंट सोर्स जो है ना अगर पैरेलल में कनेक्टेड है I1 and I2, तो इनको आप रिप्लेस कर सकते हैं I1 plus I2 से, यानी ये जो दो सोर्स थे एक ये हो गया और दूसरा ये हो गया, इन दोनों को आप रिप्लेस कर सकते हो I1 plus I2 से। अगेन आपको ध्यान देना है कि दोनों का डायरेक्शन ऑफ करंट अगर सेम होगा तो I1 plus I2 होगा, और अगर सपोज कीजिए कि ये जो I2 है I2 का डायरेक्शन ऑफ करंट ये होता तो यहाँ पर ये I1 plus I2 की जगह I1 minus I2 हो जाता है। तो ये जो है ना पहला रूल है जहाँ पर दो वोल्टेज सोर्स या तो सीरीज में कनेक्टेड है या दो वोल्टेज दो करंट सोर्स पैरेलल में कनेक्टेड है। अब एक जो चीज ध्यान देने की, यहाँ पे दूसरा क्वेश्चन ये आ सकता है कि अगर दो वोल्टेज सोर्स पैरेलल में कनेक्ट हो जाएँ और या दो करंट सोर्स सीरीज में कनेक्ट हो जाएँ तब क्या, तो ये थोड़ी देर के लिए ये दिमाग में क्वेश्चन आ सकता है, बट अगर आप अब बेसिक कॉन्सेप्ट्स पर जाएँगे तो ये क्वेश्चन आपके दिमाग में बिल्कुल भी नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि दो वोल्टेज सोर्स पैरेलल में तभी हो सकते हैं जब ये V1 will be equal to V2, यानी दो वोल्टेज सोर्स पैरेलल में, यानी पैरेलल में क्या होता है वोल्टेज सेम होता है, तो पैरेलल में वोल्टेज सेम यानी V1 will be equal to V2, तो ये दोनों किसके इक्वल होंगे, V1 will be equal to V2, यानी एक ही वोल्टेज कंसीडर होगा। ऐसे ही करंट की अगर हम बात करें कि दो करंट सोर्स अगर सीरीज में, तो सीरीज में करंट सेम होता है, हमें बेसिक कॉन्सेप्ट पता है, तो जो करंट है ये दोनों को हम रिप्लेस करेंगे एक ही करंट सोर्स से। जनरली आपको नेटवर्क में इस तरीके की प्रॉब्लम मिलेगी नहीं कि जहाँ दो वोल्टेज सोर्स इस तरीके से सीरीज में कनेक्ट हो या दो करंट सोर्स, सॉरी दो वोल्टेज सोर्स इस तरीके से पैरेलल में कनेक्ट हो और दो करंट सोर्स इस तरीके से सीरीज में कनेक्ट हो, बट फिर भी कभी किसी के दिमाग में ये क्वेश्चन आए, इसलिए ये पॉइंट यहाँ पर मैंने बता दिया। जो जनरली यूज होता है वो होता है voltage to current source transformation. अभी इन दोनों केसेस में हमने क्या किया था, voltage source to voltage source transformation and current source to current source transformation. ये जो है voltage to current source transformation, इसमें अगर आप देखोगे यहाँ पर तो एक जो ये वोल्टेज सोर्स है, ये इसमें जो हम यूज करते हैं ओम्स लॉ की बात करते हैं, एक वोल्टेज सोर्स को हम करंट सोर्स में कन्वर्ट करेंगे या फिर करंट सोर्स को वोल्टेज सोर्स में। ओम्स लॉ फॉलो होगा, कैसे फॉलो होगा कि अगर एक ये वोल्टेज सोर्स है, इसके सीरीज में एक रेजिस्टेंस लगा हुआ है, वी वोल्टेज हो गया और रेजिस्टेंस हो गया आर, तो इसको हम रिप्लेस कर सकते हैं एक करंट सोर्स से, जो करंट की वैल्यू क्या होगी, I will be equal to V upon R, और ये जो रेजिस्टेंस है, ये जो वोल्टेज के सीरीज में कनेक्ट था वो इस करंट सोर्स के पैरेलल में कनेक्ट हो जाएगा। फिर से मैं बता रहा हूं कि ये जो source transformation का यूज जहां थेवेनिन्स और नॉर्टन्स थ्योरम सॉल्व करते हैं वहां पर इसका यूज आता है। तो अभी अब दूसरा क्वेश्चन ये आ सकता है कि क्या हम वोल्टेज को ही चेंज कर सकते हैं? नहीं, बिल्कुल नहीं। अगर इस तरीके का करंट सोर्स भी दिया हुआ है, करंट सोर्स है और उसके पैरेलल में एक रेजिस्टेंस है, तो अगर जरूरत पड़े तो हम इसको वोल्टेज सोर्स से भी रिप्लेस कर सकते हैं। कैसे रिप्लेस करेंगे कि अगर यहाँ करंट है, करंट के पैरेलल में ये रेजिस्टेंस है, तो हम इसको एक वोल्टेज सोर्स से रिप्लेस कर सकते हैं जहां पर V की वैल्यू क्या हो जाएगी, I into R. तो यहाँ पर आप देखो, चाहे I is equal to V upon R हो, चाहे V is equal to I into R हो, ओम्स लॉ फॉलो हो रहा है। आप वोल्टेज सोर्स को करंट सोर्स में ट्रांसफॉर्म कर रहे हो और करंट सोर्स को वोल्टेज सोर्स में। तो आ, उम्मीद है कि आपको ये जो source transformation का कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। हमने आज डिस्कशन किया पहले कि वोल्टेज सोर्स को वोल्टेज सोर्स में ट्रांसफॉर्मेशन, करंट सोर्स का करंट सोर्स में ट्रांसफॉर्मेशन, एंड लास्ट में वोल्टेज सोर्स का करंट सोर्स में एंड करंट सोर्स का वोल्टेज सोर्स में ट्रांसफॉर्मेशन। ये पूरा कॉन्सेप्ट हमने source transformation के अंदर पढ़ा। आगे आने वाले टाइम में हम अभी इसी तरीके की और कॉन्सेप्ट्स, कुछ सॉल्व्ड प्रॉब्लम, सॉल्व्ड प्रॉब्लम के बारे में तो आप बिल्कुल भी चिंता मत कीजिए, आपको ढेर सारे सॉल्व्ड प्रॉब्लम मिलेंगे आने वाले वीडियोस में। तो उन सारे वीडियोस के लिए, उस इंफॉर्मेटिव कंटेंट्स के लिए चैनल से जुड़े रहिए। वीडियो कैसा लगा इसके बारे में कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कीजिए। कोई स्पेशल टॉपिक पर अगर वीडियो चाहते हैं तो उसके बारे में भी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। फ्रेंड सर्कल में शेयर कीजिए जिससे आपके साथ-साथ उनका भी फायदा हो जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.